हालो दोस्तों स्वागत है आपका मेरी यूटूब चैनल फैम विलोग में दोस्तों आज हम उत्तर पर्देश की ऐसी सिटी अलिगड में आये हैं जहां पर एक ऐसा किला जो इबराहिम लोदी के समय का ये बना हुआ है आप देख सकते हो पीछे बैक्डराउंड इतना ओसम ब इसमें पानी भरा हुआ होता था तो दोस्तों उस समय में इतना भरी गड़ा था जो दुसमन आये इस पर अटेक ना कर पाएं किले के चारों तरफ दीवार इतनी हैवी तरीके से बना रखी है बहुत ही पॉपुलर पिला है तो दोस्तों ये किला बोने-चौर के नाम से जा उसके बाद अंग्रेजों के हैंड ओबर आया अलिगर्ड मुस्लिम यूनिवेसिटी के हैंड ओबर में देखे लाए ऐसा लग रहा है जिसी ये टैनल हूँ और यह देखी यहां पर इसके लिए के बारे में लिखा हुआ है वीडियो रोग के पड़ भी सकते हैं तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं एक तो डराबनी जगे के साथ साथ में जिन्नातों का कुवा कहलाया जाता है कितना डराबना यह कुवा है और बहुत ही गहरा है हमें तो देखके यह डल लग रहा है कि अंदर आ चुके हैं और आप देख सकते हैं हम लोग इतनी उचाई पर खड़े हुए हैं और यह दीबार आपको दिख रहे के लिए के चारु तरफ तो यह बहुत ही डैंजर जगे है हलाकि इसे बंक कर रखा है तो दोस्तों हलाकि हम लोग अंदर जाने वाले थे लेकिन उन्होंने मना करते हैं यहां पर एक मजार भी है आप देख सकते हैं कि इतनी बेहतरी मजार बनी होई है पानी पीने जान है आप देख सकती है बहुत तेज प्यास लगे काफी देर से ट्राइए कर लेते पानी पीने के लिए तो हमारे साथ में जितने भी लोग थे सभी प्यासे हो गए और यहां पर जिशान भाई मेहनत कर रहे हैं पानी प्लानी की कोशिज कर रहे हैं और यह राहत खान पानी पी रहे हैं यह पानी पीने का दोस्ते यह मजार हो मजार के अंदर मजार वनी है उसमें यह हैंड लगा हुआ हैंड पर लगा हुआ है बहीं पर लोग पानी पी रहे अब अब तोगा यह दूम खेवले हैं यहां बैठने का तो बहुत पुनाने टाइम से तुन दोगा लाग यारा अब आप